यह देखें जी यह मोटर शेरिंग सिस्टेम पे चल रही है इसमें सोलर और वाटा दोनों का क्रेंट दिया गया है मसलें इतना क्रंट सोलर के पास होगा इतना क्रंट सोलर देगा और जो बाकी क्रंट बच जाएगा वह यह वार्था से लेकर पूरा करेगी अब आप देखें तो इस वकत मोसम जो है ना वह सूरे नहीं निकल रहा वैसे भी शाम का टाइम हो चुका है और यह मोटर बिलकुल अपना प्रेशर चीख निकाल रही है यह मोसम की दूर्टे आज देखें और यह मोटर साड़े साथ एक्सपी की है साड़े साथ एक्सपी किया पांच इंच का पायक है और यह सोलर से तकरीबन दो एकड़ दूर लगाई गई है अब आपको दिखाते हैं इसका जाके शेरिंग सिस्टम जो हमने लगाया है वो सामने छट पे सोलर पैनल लगे हो हैं सोला पैनल लगे हैं पांसो पचास वार्ड के और यह सोलर से तकरीबन दो एकड़ दूर मोटर लगाई गई है अब आपको जाके दिखाते हैं वो जो शेरिंग सिस्टम लगाया गया है इसके साथ और इसको चला के इसकी फ्रिक्वेंसी और आपको अमपेर दिखाते हैं यह देखें जी यह रास्ते में एक ब्रेकर लगाया क्या है जो वाप्टा का करण्ट बंद करेगा यानि जब सोलर दूप मुकमल होगी तब वाप्टा का करण्ट इससे बंद हो जाएगा और सोलर पर डायरेक्ट चलता रहेगा यह इसके साथ यह आया नमेटी का लगाया है यह इसके साथ शेरिंग सिस्टम लगाया है यह वाला इसमें बिजली की तीनों फेस लगाया जाते हैं और इससे निकलने वाला ओड़ पुट करन्ट जो है वो इसको दिया गया है और यह रास्ते में सोलर का भी एक ब्रेकर दिया गया है अगर सोलर को भी बंद करना हो तो बंद किया जा सकता है तो अब आपको चला के दिखाते हैं कि यह कितनी हम बेर लेता है और कितनी फ्रिक्वेंशी पे चलता है अब यह चलिया के बाद पिचास एट्जट पे चला गया है अब यह पांच साथ पूल ता रही है इसे सिवाटा के तीन सो इकानवे गुड़ मोटी के तरफ जा रही है एक ताव के प्रीट इस यह नौ शर्यातीन अंपेर नेड़ी यह मोटी से साथ अच्पिट है पंदरा सु चक्कर हैं मोटी के पंदरा कुट से यह पानी उठा रही है अच्पिसद जोए यह इस्तमान कर दी है बाप्रा को अच्पिसद इन मेंटरा फुद यूज हो रहा है इसके बाद इसको बन कर देते हैं